गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम ऋग्वैदिक काल की नदियों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, मैं आपको यहाँ पर यह बता देना चाहती हूँ कि जो वैदिक काल है वो क्या था, या फिर वैदिक काल को कितने भागों में बांटा गया, और जो भी वैदिक काल है इसका समय क्या था, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ लिया है, जान लिया है। तो आप इन सब के बारे में पहले वाले वीडियोज़ में देखिएगा। तो मैं आपको वैदिक काल की हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा यहाँ पर बताऊंगी ताकि आपको ऋग्वैदिक काल के बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त हो सके। तो देखिएगा वैदिक काल, तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है उसके पतन के बाद वैदिक काल का प्रारंभ होता है। और वैदिक काल है, इनके जन्मदाता कौन थे? आर्य थे। आर्य हैं वो बाहर से आए हुए थे, ठीक है। अब देखिएगा वैदिक काल है, इसका समय क्या था? 1500 से लेके 600 ईसा पूर्व है, ठीक है ना। और वैदिक काल को भी हम दो भागों में डिवाइड करते हैं, वो कौन कौन से हैं? एक तो है ऋग्वैदिक काल और एक है उत्तर वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल है वह वह काल था जिसके बारे में ऋग्वेद से पता चलता है, और उत्तर वैदिक काल जिसमें आपका जो साम्य सामवेद है, यजुर्वेद है, अथर्ववेद है, उनसे जो जानकारी प्राप्त हुई है वह है उत्तर वैदिक काल था। तो ऋग्वैदिक काल है, इसका समय क्या था? 1500 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व है, और उत्तर वैदिक काल का 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। तो इस प्रकार से हमने काल विभाजन करके वैदिक काल को पढ़ने की, समझने की कोशिश की है। तो देखिएगा ऋग्वैदिक काल क्या था, ऋग्वैदिक काल की सामाजिक दशा, आर्थिक दशा या फिर धार्मिक दशा, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ा है। और ये आज ऋग्वैदिक काल से संबंधित अंतिम टॉपिक है जिसमें है ऋग्वैदिक काल की नदियाँ। तो देखिएगा फ्रेंड्स, ऋग्वैदिक काल की जो नदियाँ हैं उनका भी अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है। और कई बार परीक्षा में ऋग्वैदिक काल की नदियों के बारे में भी पूछ लिया जाता है। तो देखिएगा ऋग्वैदिक कालीन नदियों के नाम। तो ऋग्वैदिक कालीन जो नदियां हैं उनके जो प्राचीन नाम तो क्या थे, आधुनिक नाम थे, क्या क्या है अभी, ये कई बार पूछ लेता पूछ लेते हैं परीक्षा में। तो देखिएगा प्राचीन नाम है नदी का प्रभु नदी और आधुनिक नाम है कुरम। प्राचीन नाम है कुभा, आधुनिक नाम है काबुल, वितस्ता झेलम, आसिकनी चिनाब, पुरुषणी रावी, सतुद्री सतलुज, विपाशा व्यास, सदानीरा गंडक, द्रष्टवती घग्गर, गोमती गोमल, सुवास्तु स्वात, सिंधु, सिंध, सरस्वती या द्रस्वती, घग्गर, रक्सी या फिर चितग, सुसोमा, सोहन नदी, मरुदवृद्धा, मरुवर्मन नदी। तो ये तो हुए हमारे जो ऋग्वैदिक कालीन नदियां हैं उनके नाम, प्राचीन नाम और आधुनिक नाम, इनको आप अच्छे से देखिएगा। अब देखिएगा स्टूडेंट्स, ऋग्वेद में बयालीस नदियों का उल्लेख हुआ है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण नदी सिन्धु नदी है, जिसका वर्णन कई बार आया है। यह नदी सप्त संधव क्षेत्र की पश्चिमी सीमा थी। तो जो सिन्धु नदी है ये ऋग्वैदिक काल की सबसे प्रसिद्ध नदी थी, ठीक है ना। और यह जो सप्त संधव क्षेत्र, सब अब देखिएगा सप्त संधव क्षेत्र क्या था, तो जो आर्य लोग थे उनका जो प्रारंभिक निवास स्थान है वह क्या था, सप्त संधव क्षेत्र। तो जो सिन्धु नदी है यह सप्त संधव क्षेत्र की पश्चिमी सीमा थी। तो देखिएगा सप्त संधव प्रदेश अथवा सप्त सिंधु आर्य लोगों का प्रारंभिक निवास स्थल माना जाता है। सप्त संधव भारतवर्ष का उत्तर पश्चिमी भाग था, इसे आर्यों का आदि देश भी कहा गया है, ठीक है ना। अब देखिएगा क्रुमु अर्थात कुरम, गोमती, गोमल, कुभा, काबुल और सुवास्तु अर्थात स्वात नामक नदियां पश्चिमी किनारे में सिंधु की सहायक नदी थी। तो कई बार पूछ लेते हैं कि सिंधु नदी है इसकी पश्चिम की पश्चिमी किनारे की जो सहायक नदियां वो कौन कौन सी, वो है क्रुमु, गोमती, कुभा, सुवास्तु, ठीक है ना। कितनी नदियां हैं? क्रुमु वन, गोमती टू, कुभा थ्री और सुवास्तु फोर, ठीक है। अब देखिएगा पूर्वी किनारे पर सिंधु की सहायक नदियों में वितास्ता झेलम, आसिकनी चेनाब, पुरुषणी रावी, सतुद्र सतलज, विपासा व्यास प्रमुख थी, ठीक है ना। विपासा व्यास नदी के तट पर ही इंद्र ने उत्साह को पराजित किया और उसके रथ को टुकड़े टुकड़े कर दिया था, ठीक है ना। सिन्धु नदी को उसके आर्थिक महत्व के कारण हिरण्यनी कहा गया है। कई बार पूछ लेते हैं हिरण्यनी नदी कौन सी नदी है, या फिर पूछ लेते हैं भाई सिन्धु नदी को किस कारण हिरण्यनी नदी भी कहा गया, वह उसका आर्थिक महत्व है। सिन्धु नदी का द्वार ऊनी वस्त्रों के व्यवसाय होने के कारण इसे सुवासा और उपावर्ती भी कहा गया है।
ऋग्वेद में सिन्धु नदी की चर्चा सर्वाधिक बार हुई है। अब देखिएगा सरस्वती नदी, तो ऋग्वेद में सरस्वती नदी को नदियों की अग्रवती, नदियों की माता, वाणी, प्रार्थना एवं कविता की देवी, बुद्धि को तीव्र करने वाली और संगीत प्रेरणादायी कहा गया है। सरस्वती ऋग्वेद की सबसे पवित्र नदी मानी जाती थी। तो देखिएगा सबसे ज़्यादा बार कौन सी नदी का जिक्र हुआ है ऋग्वेद में? सिन्धु नदी। और ऋग्वेद की सबसे पवित्र नदी कौन सी है? सरस्वती नदी। सरस्वती नदी को नदी तमा अर्थात नदियों की माता भी कहा गया। सरस्वती जो अब राजस्थान की रेगिस्तान में विलीन हो गई है, इसकी जगह अब घग्गर नदी बहती है। तो ये सरस्वती नदी के बारे में आपको थोड़ी सी इम्पोर्टेंट सूचना हमने दी है, देखिएगा ध्यान से। अब अगली नदी है दृषद्वती नदी, जिसका आधुनिक नाम है चितंग अथवा इसके घग्गर भी कहा गया है। आपया, यह यह नदी दृषद्वती एवं सरस्वती नदी के बीच में बहती है। तो दृषद्वती और सरस्वती नदी के बीच में बहने वाली नदी है आपया। सरयू, यह गंगा की सहायक नदी थी। ऋग्वेद के अनुसार संभवतः यदु एवं तुर्वस के द्वारा चित्ररथ और अर्ण सरयू नदी के किनारे ही पराजित किए गए थे। यमुना नदी, ऋग्वेद में यमुना की चर्चा तीन बार की गई है। गंगा नदी, गंगा का उल्लेख ऋग्वेद में एक ही बार हुआ है। नदी सूक्त की अंतिम नदी गोमती है। तो जो ऋग्वेद में नदी सूक्त है उसकी अं-, अंतिम नदी कौन सी है? गोमती नदी। अब देखिएगा महत्वपूर्ण तथ्य, तो कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, तो हमने यहाँ पर महत्वपूर्ण तथ्य के रूप में आपको बताने की कोशिश करिए। देखिएगा सप्त संधव प्रदेश, तो सप्त संधव प्रदेश कौन सा प्रदेश था? सिन्धु नदी प्लस सिन्धु नदी की पांच सहायक नदी कौन कौन सी? वितास्ता, आसिकनी, परुष्णी, शतुद्र और विपाशा प्लस सरस्वती नदी। तो ये सात नदियां हो गई ना, कौन सी? सिंधु और सरस्वती दो, और फिर सिन्धु नदी की पांच सहायक नदियां थी, तो हो गई सात टोटल। और इसी प्रकार इस प्रदेश को सप्त संधव प्रदेश कहा गया है। ऋग्वेद में बयालीस नदियों का उल्लेख है, जिसमें से मुख्य नदियां निम्नलिखित हैं, वो देखिएगा। सिंधु, सरस्वती, वितस्ता, असिकनी, पुरुषणी, शतुद्री, विपाशा, गोमती, सुवास्तु, वितास्ता, कुभा, आसिकनी, पुरुषणी, शतुद्र और विपाशा।
सरस्वती नदी सबसे पवित्र नदी मानी गई है, ठीक है ना। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी कौन सी है? सरस्वती नदी। और इसके तट पर वैदिक मंत्रों की रचना की गई थी। इसे नदियों में अग्रवती, नदियों की माता, वाणी, बुद्धि, संगीत की देवी भी कहा गया है। सरस्वती नदी को नदी तमा नाम से भी जाना गया, क्योंकि यह नदी ऐसी अद्भुत नदी है जो एक स्थान पर दिखती है तो दूसरे स्थान पर अदृश्य हो जाती है। विपास अर्थात व्यास नदी, इसके तट पर ही इंद्र ने उषा को पराजित किया और उसके रथ को टुकड़े टुकड़े कर दिया। सिन्धु नदी को उसके आर्थिक महत्व के कारण हिरण्यनी कहा गया है। सिन्धु नदी द्वारा ऊनी वस्त्रों का व्यवसाय होने के कारण इसे ऊणावती भी कहा गया है। सुसोम पर्वत से निकलने के कारण इसे सुसोमा भी कहा गया है। और ऋग्वेद में सिन्धु नदी की चर्चा सबसे ज्यादा बार हुई है। तो हिरण्यनी, ऊणावती और सुसोमा नदी, ये कौन सी नदी के नाम है? सिन्धु नदी के नाम। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने ऋग्वैदिक काल की नदियों के बारे में पढ़ा है, जो एग्जाम के तौर से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको अच्छे से इसको देखना चाहिए, एक न एक क्वेश्चन आपको इसमें से पक्का मिलेगा। और ऐसे ही हमारे साथ आप बने रहें। हमारे YouTube channel India old days को आप सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।